हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। स्वागत है आप सभी का study iq में। मैं Prashant Tiwari आप सभी का स्वागत करता हूं। आशा करता हूं आप सभी अच्छे होंगे, अपना ध्यान रख रहे होंगे और मन लगाकर पढ़ाई कर रहे होंगे। दोस्तों आज सेकेंड मार्च है, दो मार्च के hindu newspaper का हम क्या करने वाले हैं दोस्तों, एनालिसिस करने वाले हैं। बहुत ही अच्छा अपना सेशन रहता है। एक बार मैं चेक कर लेता हूँ, स्ट्रीमिंग अपनी शुरू हो चुकी है। गुड मॉर्निंग, जी हाँ गुड मॉर्निंग सभी को, गुड मॉर्निंग सभी को, नमस्ते। और दोस्तों इस सेशन में एक और ख़ास बात रहती है कि हम क्या करते हैं, जो करंट अफेयर हमने पढ़ा उससे रिलेटेड कोई मेंस का क्वेश्चन या उससे रिलेटेड Prelims बेस्ड क्वेश्चन, ये चीज़ें हम क्या करते हैं साथ में ही प्रैक्टिस करते रहते हैं। चलिए शुरू करते हैं अपने सेशन को। तो सबसे पहले जो आपको पता है कि सबसे पहली चीज़ क्या होती है, मोटिवेशन। क्या, एक सेकेंड दोस्तों, हाँ जी हाँ, वो थोड़ा सा कुछ स्ट्रीमिंग में इशू था, वो देख रहा था मैं। तो सबसे पहली जो हमारी चीज़ होती है दोस्तों वो आपके सामने क्या है, you can do anything, you set your mindset. इसका मतलब क्या है दोस्तों, मैं इसमें ये बात आपके साथ कई बार कर चुका हूं कि आप अपने बारे में कैसा सोचते हैं, आप अपने आप को कैसा प्रोजेक्ट करते हैं, ये डिसाइड करेगा कि आप अपनी लाइफ में, सिर्फ exam में नहीं, लाइफ में कैसा परफॉर्म करेंगे। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप दोस्तों ये सोचते रहेंगे कि मेरे बस की कुछ है ही नहीं, मैं कुछ अचीव ही नहीं कर पाया, मैं कुछ डिजर्व ही नहीं कर सकता, तो दोस्तों पता है क्या होगा, आपके आसपास का जो एनवायरनमेंट होगा वो उसी प्रकार से बन जाएगा और उसका क्या होगा, नेगेटिव इफेक्ट आपकी परफॉर्मेंस के ऊपर में पड़ेगा। वो देखते हैं, एक डायलॉग सुना होगा, पूरी कायनात उसको लगाने में जुड़ जाती है ना। वैसे ही दोस्तों आपको उसी माइंडसेट से काम करना पड़ेगा, तभी आप सक्सेसफुल हो पाएंगे लाइफ में, सिर्फ exam में नहीं, पूरी की पूरी लाइफ में दोस्तों। ठीक है, चलिए तो आगे बढ़ते हैं। मेरी विशेष यही है आप सभी के साथ में कि आप सभी लाइफ में बहुत अच्छा करें और हमेशा मैं अवेलेबल हूं आपके साथ। हेडलाइंस दोस्तों, आज जो जो इंपॉर्टेंट न्यूज़ हैं वो सारी की सारी चीज़ें आपके साथ में यहाँ पर डिस्कस करूँगा। एडिटोरियल सेक्टर में मैक्सिमम चीज़ें जो थी दोस्तों वो किससे रिलेटेड थी, वो पॉलिटिकल न्यूज़ ज़्यादा थी। बट इस न्यूज़पेपर में आज आपके Prelims के रिगार्डिंग बहुत सारे इंपॉर्टेंट फैक्ट्स टाइप में हैं, तो उनको मैंने यहाँ पर नोट डाउन कर दिया है, उनको भी एक एक करके हम देख लेंगे दोस्तों, तो ये भी चीज़ ध्यान रखिएगा, ठीक है। और एक चीज़ और, आप सभी को अगर मेरे साथ जुड़ना है और या फिर टेलीग्राम पर इसके पीडीएफ चाहिए तो आप टेलीग्राम पर जुड़ सकते हैं, Prashant Tiwari पीडीएफ, उस पर आप जुड़ जाइए। और आप में से कोई भी अगर studyiq पे कोई कोर्स परचेस करना चाहते हैं तो आप क्या ज्वाइन कर सकते हैं, कोड अप्लाई कर सकते हैं पी आर टी थर्टी थ्री। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़े, आगे बढ़ते हैं, पहली न्यूज़ को देखना शुरू करते हैं।
सबसे पहली न्यूज को हम देखते हैं। सबसे पहली न्यूज है दोस्तों यूक्रेन वॉर इंडिया स्टैंड। आपको ऑलरेडी कई बार मैं डिस्कस आपके साथ में कर चुका हूं कि यहां पर इंडिया के लिए क्या चीजें हैं, इंडिया का स्टैंड क्या है, इंडिया के पास ऑप्शंस क्या थे। घूम फिरकर पूरी की पूरी वही बात दोबारा से इस पूरे आर्टिकल में कही गई है। और दोस्तों इन्होंने इसमें बताया कि नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट क्या होता है, मतलब नॉन अलाइंड हमने इस समय इस समय कैसे रखा अपने आप को, ना हमने रशिया की तरफ गए ना हम यूएस की तरफ गए, हमारे लिए दोनों इंपॉर्टेंट हैं, रशिया भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, हमारे लिए यूएस भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, यूएस से हमारी डिफेंस डील चल रही है, रशिया के साथ हमारी डिफेंस डील चलती है, सिक्सटी परसेंट जो हमारे आर्म्स हैं वहीं से आते हैं। और इसमें इन्होंने कुछ एक दो एग्जाम्पल भी देने की कोशिश करी, जैसे नाइनटीन सेवेंटी वन जब हमारी पाकिस्तान के साथ वॉर चल रही थी तो यूएन हमारे ऊपर कुछ एक्शंस लेना चाह रहा था, तो उसमें रशिया इन्वॉल्व हुआ था और रशिया ने क्या किया था, कुछ दिनों तक उसको रोक कर रखा था कि कोई हमारे ऊपर सैंक्शंस ना लगे, जिससे हम जो हमारा काम है उसको हम कंप्लीट कर सकें। और ऐसा नहीं है कि प्रेजेंट टाइम में सिर्फ इंडियन गवर्नमेंट ने ही, जो प्रेजेंट टाइम की एनडीए गवर्नमेंट है उन्होंने ऐसा स्टैंड लिया है कि हम इनको फेवर नहीं करते, उनको फेवर नहीं करते। इन्होंने एक और एग्जाम्पल दिया कि जब नेहरू जी थे उस समय पर भी ये किया गया, उस समय पर भी ये क्या किया, क्या किया गया कि रशिया का जो उन्होंने एक्शन एक्शन लिया था, टैंक अपने चला दिए थे, तो उस पर भी इंडिया ने कोई क्या नाम है रिएक्शन नहीं दिया था। यानी कि वो इस पूरे के पूरे आर्टिकल में एट लास्ट में सबसे बड़ी चीज क्या कहते हैं, जो मैं आपको हमेशा कहता हूं, आप एज ए ब्यूरोक्रेट बनेंगे, जब एक आईएफएस ऑफिसर बनेंगे तो आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट क्या होना चाहिए, नेशनल इंटरेस्ट। बस इससे ज्यादा इंपॉर्टेंट कोई चीज नहीं है। लास्ट में सब कुछ समराइज हो जाता है कहां पर, नेशनल इंटरेस्ट। आपने ये स्टैंड लिया, आपके क्या आदर्श थे, आपके क्या प्रिंसिपल्स थे, सब कुछ एक साइड हो जाता है किसके आगे, इस नेशनल इंटरेस्ट। इस आर्टिकल की शुरुआत उन्होंने ये करी, ये बोला, सबसे पहली बात तो उन्होंने <laughs> यही चीज कही कि सारी सरकारें सब कुछ हर किसी को नहीं बताती, पहले बात तो याद रखिएगा, ठीक है दोस्तों। जैसे उन्होंने एग्जाम्पल दिया कि उन्नीस सौ बासठ की वॉर क्यों हुई, उसमें क्या क्या एक्शन लिया गया, सारी चीजें अभी किसी को भी नहीं बताया गया। अब रशिया ने जो इन्वेड किया कहां पर, यूक्रेन। दरअसल दोस्तों इसको एक समझिए, इस कंटेक्स्ट को समझिए कि रशिया और जो नाटो है यानी कि यूएसएसआर, उनके बीच में एक पैक्ट हुआ था। उनके बीच में पैक्ट क्या हुआ था कि जो ईस्ट यानी कि जैसे रशिया है और ये यहां पर यूएसए है, तो वो ईस्ट की तरफ नहीं बढ़ेंगे। कौन? नाटो इधर की तरफ नहीं बढ़ेगा। क्यों? क्योंकि रशिया के सिक्योरिटी कंसर्न है, बिल्कुल सही बात है। लेकिन उस पैक्ट को, उस एग्रीमेंट को सही मायने में इंप्लीमेंट नहीं किया किसने, यूएसए ने और नाटो ने। वो क्या कॉन्टिन्यूसली ईस्ट में बढ़ते रहे। आपको पता है कितनी सारी कंट्रीज को उन्होंने इन्वॉल्व किया, बाल्टिक कंट्रीज को इन्वॉल्व किया, तो यानी कि वो हमेशा जो उनका एग्रीमेंट था उसको वॉयलेट करते रहे। और ये क्या था, रशिया ने क्या रखा था कि एक रेड लाइन है।
इसको अगर आप क्रॉस करोगे तो भैया ये हमारे ऊपर एक सिक्योरिटी थ्रेट है और हम इस पे एक्शन लेंगे। अब यूक्रेन जो है, यूक्रेन नेटो को ज्वाइन करना चाहता था। ऑलरेडी ये कहानी आपको पता है दोस्तों, नेटो क्या है, सारी चीजें ऑलरेडी बता चुका। नेटो को ज्वाइन करना चाहता और रशिया ने इसी चीज को बचाते हुए कि भैया हमारी सिक्योरिटी के रिगार्डिंग है, हम क्या कर रहे हैं, आपके ऊपर में अटैक कर रहे हैं। लेकिन दोस्तों इससे एक और चीज सॉल्व नहीं होती है कि मान के चलिए यूक्रेन लिखकर दे दे कि हम भैया नेटो को ज्वाइन नहीं करेंगे, या फिर यहां से कोई भी चीज हो जाती है तो रशिया को इससे बेनिफिट क्या मिलेगा, ये अल्टीमेटली बेनिफिट अभी क्लियर नहीं है किसी को भी, किसी को भी क्लियर नहीं है। मान के चलिए ऐसा कोई रिटर्न एग्रीमेंट भी लिख दिया जाए, नेटो लिख के दे दे, लेकिन आपको पता है ऐसे रिटर्न एग्रीमेंट्स हिस्टोरिकल पूरे उसको उठा के देख लीजिए, कहीं पर भी माने नहीं गए। ठीक है दोस्तों, तो ये पूरा का पूरा आपको बैकग्राउंड में पता चल गया। अब इंडिया, इंडिया ने क्या किया, कई सारे लोग यहां पर कह रहे हैं भैया इंडिया गड़बड़ कर रहा है, इंडिया ये कर रहा है। इन्होंने लास्ट में कहा कि आप खुद सोचिए, लास्ट अगर आगे चागे मान के चलिए कश्मीर पे ऐसा कोई स्टैंड होता है तो हमें रशिया की जरूरत है। Russia clear cut stand India का फेवर काफी समय से लेता रहा है और जरूरत है। पहला पॉइंट तो ये, यूएसए की हमें इसलिए जरूरत है, ऑलरेडी डायलमा आपको समझा चुका हूँ, यूएसए की इसलिए जरूरत है क्योंकि हमारे कई सारे पैक्ट्स, कई सारी ट्रीटीज चल रही हैं, कई सारे एग्रीमेंट्स हमारे चल रहे हैं उनके साथ में दोस्तों। तो वहां पर वो इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि चाइना को इंडो पैसिफिक रीजन में क्या काउंटर करने के लिए हमें यूएसए की जरूरत है, ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। तो यानी कि इंडिया का जो स्टैंड है वो परफेक्टली बैलेंस्ड है। क्या है? परफेक्टली बैलेंस्ड है, परफेक्टली बैलेंस्ड है इस समय पर। क्या कि हमने ना इनका रशिया को ना कंडेम किया ना कुछ किया, हम अभी अपने लोगों को बाहर निकालने के लिए ज्यादा उसमें फोकस कर रहे हैं। तो क्लियर, ये पूरी के पूरे इन्होंने इसके अंदर में कहा, फिर एग्जांपल्स दिए कि इंडिया का क्या है। और प्रेजेंट टाइम में इंडिया ने नॉन अलाइंड रहने की, नॉन अलाइंड क्या है दोस्तों, नैम ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं, वो प्रेजेंट टाइम में बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। जब वर्ल्ड दो हिस्सों में बट रहा था, एक यूएस और एक यूएसएसआर, कोल्ड वॉर का एरा था, तब इंडिया ने आज़ादी के बाद, देखिए बहुत बड़ा करेज चाहिए कि आप टोटली डिपेंडेंट हो सकते थे किसी कंट्रीज के ऊपर में, बट इंडिया ने क्या डिसाइड किया कि नहीं, ना हम इधर जाएंगे ना हम इधर जाएंगे, हम नॉन अलाइंड रहेंगे। और काफ़ी सारी कंट्रीज, अफ्रीकन कंट्रीज हमारे साथ आई, उसको नेहरूवियन पॉलिसी भी बोला जाता है। और एक बार आपको पता है, एक बार नेहरू जी से पूछा गया उस समय पर भी कि आप हमेशा नेशनल इंटरेस्ट की बात करते हो, तो उन्होंने कहा हाँ, इसे मैं सेल्फिश पॉलिसी बोलता हूं, मेरे लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्या है, नेशनल इंटरेस्ट इंपॉर्टेंट है। और प्रेजेंट टाइम में जितने भी फॉरेन डिप्लोमेट्स होते हैं, फॉरेन पॉलिसीज होती हैं, वो इसी बेसिस पे बनाई जाती है। जैसे एग्जांपल देता हूं कि वर्ल्ड में भी कैसे चलती है, पूरे वेस्ट मीडिया, पूरे वर्ल्ड को देखिए, वो सब एक सुर में रशिया को क्या कर रहे हैं, कंडेम कर रहे हैं, बड़े बड़े आर्टिकल्स लिखे जा रहे हैं। बिल्कुल सही बात है, जो किया वो इन ह्यूमन है और बिल्कुल भी उसको सही नहीं माना जा सकता। एक इवन भारतीय का भाई डेथ हो गई है, कल आपको पता चला होगा स्टूडेंट की।
लेकिन यही चीज जब यूएसए ने इराक पर, ईरान पर, सीरिया पर, अफगानिस्तान में किया तो क्या किया गया? टेररिज्म के अगेंस्ट में वॉर है, अपनी सॉवरेनिटी को बचाने के लिए कहां पर किया? इराक पे वॉर अटैक किया यूएसए ने। देखिए कितनी दूर कंट्री है, फिर भी अटैक किया। यानी कि दोस्तों अपने पर्सपेक्टिव से, अपने नेशनल इंटरेस्ट के पर्सपेक्टिव से हर कंट्री, हर वर्ल्ड की पावर अपने हिसाब से उसको क्या करती है, इंटरप्रेट करती है। तो इसमें अगर इंडिया अपने आप के अपने जो कहते हैं जो एक्शंस हैं उसको नेशनल इंटरेस्ट के बेसिस पर रखता है तो उसमें कोई गलत नहीं है दोस्तों, कोई गलती नहीं है। कई सारे लोग देखिए, जो लोग अभी ये कह रहे हैं कि ऐसा करना चाहिए, वो प्रेजेंट गवर्नमेंट तो यही करेंगे, अल्टीमेटली होना यही है, तो वो पॉलिटिक्स है, उसमें कभी भी नहीं जाना। प्रेजेंट टाइम में इंडिया क्या कर रहा है, उसके पास ऑप्शंस क्या थे, इसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या होंगे, ये चीजें आपको देखनी पड़ेगी, बस दैट्स इट। अब मेंस में आपके लिए दोस्तों, मेंस में नैम बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। और क्वेश्चन कैसा आ सकता है कि जैसे अब वर्ल्ड धीरे धीरे डिवाइड हो रहा है, क्या इस समय नैम की सही मायने में जरूरत है, पहला पॉइंट। या फिर यह भी पूछा जा सकता है कि क्या नैम इतना ज्यादा रेलेवेंट है इस समय पर जब इतनी ज्यादा ग्लोबलाइजेशन हो रखी है। फॉर एग्जाम्पल, जैसे छोटा सा एग्जाम्पल लेता हूं, अब देखिए लोग गूगल पे पर या एप्पल पे पर कितना ज्यादा डिपेंडेंट है। अब ये कंपनीज कहां पर है, यूएसए के अंदर में। अब अगर जस्ट इमेजिन इंडिया किसी का भी फेवर नहीं करता है, एक साइडलाइन रहकर रखता है, तो ये अगर बैन कर दिया जाए जैसे रशिया में किया गया, यानी कि देखिए कितना इंटरडिपेंडेंट है एक दूसरे। इस टाइम पर इस फ्रेमवर्क में क्या नैम रिलेवेंट है कंटेम्प्रेरी वर्ल्ड में, यह क्वेश्चन आ सकता है। तो उस पर्सपेक्टिव से भी आपको तैयार होके जाना चाहिए। ऑलरेडी हम इस पे कई बार डिस्कशन कर चुके हैं, इससे ज्यादा इसको पढ़ने की जरूरत नहीं है दोस्तों। क्लियर है? क्लियर है दोस्तों? चलें आगे बढ़े। अगला आर्टिकल, अगला आर्टिकल बहुत अच्छा आर्टिकल है। कल ऑलरेडी हम आईपीसीसी की रिपोर्ट को ऑलरेडी मैं आपके साथ में डिस्कस कर चुका हूं। इसमें उन्होंने बताया कि अगर अभी आप ग्लोबल वार्मिंग को नहीं रोकेंगे, अपने एक्शंस को नहीं लेंगे, तो आने वाले समय में ग्लोबल वार्मिंग और बढ़ेगी। उन्होंने लखनऊ का जिक्र किया, पटना का जिक्र किया, कहा यहाँ पर हीट बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। और एक कॉन्सेप्ट बताया था, कल भी बताया था, वेट बल्ब टेम्परेचर ये इंक्रीज हो जाएगा, जिसके कारण में हीट स्ट्रोक आने शुरू हो जाएंगे। पहला पॉइंट तो उन्होंने ये बताया। उन्होंने कहा ग्लोबल वार्मिंग बढ़ने के कारण में सी लेवल बढ़ जाएगा, और सी लेवल बढ़ने के कारण में आपको पता है हमारी कोस्ट लाइन बहुत ज़्यादा किसके सी के साथ, ओशन के साथ लगती है, तो बाढ़ आने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। सबसे ज़्यादा वल्नरेबल कंट्रीज में इंडिया आती है इन सब चीज़ों से रिलेटेड। तो उन्होंने कहा कि इंडिया को अपने जो एक्शंस हैं, यानी कि जो रिपोर्ट है, इसको क्या करना चाहिए, उसको सीरियसली लेना चाहिए और अपने एक्शंस को इंप्लीमेंट कर देना देना शुरू कर देना चाहिए। तो यहाँ से ये आपको चीज़ समझ में आ गई है कि कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आने वाले समय में डेवलपमेंट के साथ में एनवायरनमेंट को भी मैनेज करके रखना। और इसमें कई बार उन्होंने जिक्र किया कि जैसे अभी अब इस इसका एग्जाम्पल देखिए, समझिए, कि इंडिया ने कहा है कि नेट जीरो एमिशन करना है कब तक, 2070 तक। प्लीज ये टारगेट बार बार याद रखिए, आ जाता है। अब नेट जीरो एमिशन कैसे हो सकता है दोस्तों? हमारे पास में कई सारे इंडस्ट्रीज हैं जहां से एमिशन होता है गैस का, कार्बन डाइऑक्साइड, सल्फर डाइऑक्साइड, ये सब चीजों का एमिशन होता है। या तो आप उस उन इंडस्ट्रीज के अंदर में क्लीन टेक्नोलॉजी यूज करना शुरू करिए, तब होगा, पहली बात तो ये। या फिर दोस्तों जैसे व्हीकल्स, आपने देखा होगा इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की तरफ हम जा रहे हैं, जो हमारे यहाँ पे एनर्जी इलेक्ट्रिसिटी यूज होती है, हम किधर जा रहे हैं धीरे धीरे रिन्यूएबल एनर्जीज की तरफ, जैसे सोलर प्लांट, बायोगैस, ये सब चीजों की तरफ जा रहे हैं। यानी कि जो फॉसिल फ्यूल थे हम उनकी तरफ से दूसरी तरफ जा रहे हैं, क्योंकि फॉसिल फ्यूल के जलने से दोस्तों बहुत ज्यादा क्या होता था, गैस का एमिशन होता था। इस कारण से हम नेट जीरो एमिशन की तरफ जा रहे हैं, जिससे हम जो वर्ल्ड के अंदर में जो कंट्रीब्यूशन है उसके अंदर में बहुत इंपॉर्टेंट रोल हम प्ले कर सके। बिल्कुल क्लियर है यहां तक, किसी को भी कोई डाउट नहीं होना चाहिए। लेकिन वो कह रहे हैं कि हमें इसको और एग्रेसिवली काम करना चाहिए। 2030 तक जो हमारा टारगेट है दोस्तों कि हम अपनी 50% जो एनर्जी है वो कहां से आएगी, रिन्यूएबल एनर्जी के सोर्सेज से आएगी। ये भी टारगेट है हमारा। सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स में सब टारगेट है, पेरिस एग्रीमेंट में हमने सब टारगेट लिए हैं, हमने फॉरेस्ट कवर को बढ़ाने का टारगेट लिया है। आप ये सब चीजें लिंक करते रहिए। ये जस्ट देखिए, गवर्नमेंट की जो स्कीम्स हैं, गवर्नमेंट के जो एक्शंस हैं, उनको वर्ल्ड एजेंडा के थ्रू आप अगर मैप करने लग जाएंगे तो बहुत ईजी हो जाएगा आपके लिए समझना और पढ़ना, उसको इंटरलिंक कर पाना। जो एक्शंस लिए जा रहे हैं उसके पीछे ये सारे के सारे रीजन है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, अब वेट बल्ब टेम्परेचर एक्चुअली में है क्या दोस्तों? आपके और हमारे अंदर में एक बहुत अच्छी कैपेसिटी है, पूरे विश्व में या कह लीजिए सारे के सारे जनजातियों में या जीवों में एक बहुत अच्छी खूबी है कि वो अपने आप में एक टेम्परेचर को रेगुलेट करते हैं। हमारा शरीर भी टेम्परेचर को रेगुलेट करता है। जब बहुत ज़्यादा गर्मी होती है तो स्वेटिंग होती है, पसीना आता है, उसके कारण में क्या होता है, हमारी बॉडी से वो हीट इवेपोरेट होकर बाहर निकल जाती है। अब वो ये कहना चाह रहे हैं तो क्या है वेट बल्ब टेम्परेचर। जनरली दोस्तों आप सभी ने अपने न्यूज़ में, अपने मोबाइल में जब खोला होगा तो लिखा होगा 32 degree Celsius, but it feels like 45 degree Celsius. इसका मतलब क्या है? दरअसल दोस्तों दो कंपोनेंट होते हैं, एक हीट प्लस में ह्यूमिडिटी। क्या? ह्यूमिडिटी। और ह्यूमिडिटी को जब हम मिक्स कर देते हैं ना हीट के साथ में, तो यह बहुत ज्यादा खतरनाक हो जाता है, यानी कि और ज्यादा गर्मी फील होती है। बट देखिए टेम्परेचर होगा कितना, अगर कोरा टेम्परेचर नापोगे तो 32 डिग्री होगा, लेकिन ह्यूमिडिटी के साथ मिक्स होकर वो बहुत ज्यादा फील होता है। और दोस्तों जो हमारी कैपेसिटी है, इंसान की जो कैपेसिटी है अपने आप को ठंडा रखने की इवेपोरेशन के थ्रू, वो इनफाइनाइट नहीं है, वो लिमिटेड है। एक टाइम ऐसा आएगा जब हमारी बॉडी और बॉडीज की तरह, जैसे मान के चलिए जैसे लोहा है, लक्कड़ है, ये सब चीजें भी क्या हीट करने लग जाती है एक टाइम के बाद, ऐसे हमारी बॉडी भी हीट करने लग जाएगी। तो वो टाइम कब आएगा? ये वो वेट बल्ब टेम्परेचर का जो आइडियल टेम्परेचर बोला है, मिनिमम टेम्परेचर है, ये क्या है 32 डिग्री, जहां पर नॉर्मली कूलिंग होती रहती है। जब ये इंक्रीज होने लग जाएगा तो प्रॉब्लम होने लग जाएगी। इसलिए दोस्तों 35 डिग्री सेल्सियस जब ये हो जाए, क्या वेट बल्ब टेम्परेचर, ये क्राइटेरिया नापा जाता है किस चीज़ को, हीट और ह्यूमिडिटी को मिक्स करके। तब क्या है, हेल्थ पर बहुत ज़्यादा इंपैक्ट होने लग जाएगा, हमारी बॉडी अपने आप को दोबारा से क्या है, कूल डाउन नहीं कर पाएगी। इसके कारण में कई सारे डिहाइड्रेशन होगा, हीट स्ट्रोक आने शुरू हो जाएंगे, हार्ट अटैक भी आ सकते हैं। इवन कई देशों में ये भी पाया गया कि ज़्यादा हीट के कारण में ऑर्गन फेलियर्स भी हो जाते हैं, ठीक है। तो ये सब चीज़ें क्या है, इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पर्सपेक्टिव से, प्लीज़ याद रखिएगा। तो इस चीज़ के लिए उन्होंने कहा कि आईपीसीसी का जो पैनल आया अभी, उसने कहा है ये जो वेट बल्ब टेम्परेचर है ये धीरे धीरे क्या होने वाला है, इंक्रीज होने वाला है। तो इसके लिए इंडिया को बहुत सारे प्रिकॉशनरी मेजर्स लेने चाहिए, ठीक है दोस्तों। तो ये चीज़ मैंने आपको समझाने की यहाँ पर कोशिश की है। क्लियर है दोस्तों? क्लियर है? ऑलरेडी मैं इसके साथ में डिस्कस कर चुका हूं ऑलरेडी आपको सारी की सारी चीज़ें, ठीक है। क्लियर है दोस्तों? क्लियर है? किसी को भी कोई डाउट? प्लीज याद रखिएगा, wet bulb temperature heat plus humidity दोनों को किया जाता है, ठीक है। चलिए, और 35 डिग्री वो याद रखिएगा। अगला आर्टिकल दोस्तों रशिया से रिलेटेड है। ऑलरेडी रशिया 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 ही चल रहा है चारों तरफ। रशिया से रिलेटेड क्या है आर्टिकल दोस्तों? ये आर्टिकल ये कहना चाह रहा है कि आपने रिसेंटली देखा होगा कि कई सारी जगह पे सैंक्शंस लगाए गए हैं। अब उसमें एक सैंक्शन ये भी लगाया गया कि फीफा से रशिया को बाहर कर दिया गया, रशिया के प्लेयर्स को पार्टिसिपेट करने नहीं देंगे। और क्या किया, जो इंटरनेशनल ओलंपिक वहां से उसको भी क्या किया, रशिया को बाहर कर दिया गया। कई सारी कंट्रीज ने यह कहा कि भैया हम गेम खेलने नहीं देंगे। यानी कि दोस्तों जो गेम्स हैं उनको आप ओवरलैप कर रहे हो, किससे, किससे कर रहे हो ओवरलैप, किससे कर रहे हो आप, इंटरनेशनल पॉलिटिक्स से कर रहे हो। अब दोस्तों यहां पर भी हिपोक्रेसी देखिए, समझिए दोस्तों, जब आपने फीफा से उनको अभी बाहर किया तो पाकिस्तान ने जब उस समय किया था, कब किया था, जो कारगिल वाला हुआ था, तब वो वो बाहर नहीं हो सकते थे। यूएसए ने कई सारे वॉर्स जब करी तब आपने उनको क्यों नहीं बाहर किया? तब ये कहा जाता है कि गेम्स एंड पॉलिटिक्स दोनों क्या है, अलग है। क्या है, पॉलिटिक्स अलग है। बट दोस्तों ये कोरा झूठ है, जो हमने पिछले आर्टिकल में देखा कि ये सबसे बड़ी जो सच्चाई है पूरे देश के अंदर में वो ये है, सबसे बड़ी जो सच्चाई है पूरे देश के अंदर में या पूरे विश्व में, ये क्या है, कभी भी पूरा सच नहीं बताया जाता। ये सबसे बड़ी सच्चाई है। और यही चीज ये पूरे आर्टिकल में ये कहना चाह रहे हैं कि इसको बाहर कर दिया है और आप ये ओवरलैप होना लाजमी था कि क्या नाम है, स्पोर्ट्स एंड पॉलिटिक्स को अनअवॉइडेबल है, उनको हमने सस्पेंड कर दिया है, सारी चीजें वही डिस्कस कर रहे हैं। बट मैंने आपको लार्जर कॉन्टेक्स्ट देने की कोशिश करी, अगर डिप्लोमेसी के लेवल में ये चीज आए तो आप वहां पर कर सकते हैं। जैसे मान के चलिए आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लें कि कितने हद तक सही है कि इंडिया ने बायलैटरल जो गेम्स हैं पाकिस्तान के साथ खेलनी बंद कर रखी, तो वहां पर आप ये एग्जाम्पल कोट कर सकते हो, क्योंकि इंटरव्यू में कई बार मैंने देखा है वो आपके साथ में, आपके सेंटिमेंट्स के साथ में क्या करते हैं, आपको जज करने की कोशिश करते हैं और सेंटिमेंट्स में आप भाव विभोर हो जाते हो, कई सारे स्टेटमेंट दे देते हो। वो ये चाहते हैं कि आप कोई लॉजिकल एक्सप्लेनेशन एक्सप्लेनेशन देके अपनी बात को वैलिड प्रूफ करो।
बस वो ये चाहते हैं इंटरव्यू के अंदर। तो ये एग्जाम्पल है, आप इसको कभी आंसर राइटिंग में आए तो वहां पर भी लिख सकते हैं कि ये भी एक डिप्लोमेसी का एक लेवल हो सकता है, सैंक्शंस का ये भी एक तरीका हो सकता है। ठीक है दोस्तों, ठीक है, क्लियर है। चलिए आगे बढ़े, आगे बढ़े, ये ऑलरेडी हो चुका है। ठीक है, अगला जो आर्टिकल है बहुत अच्छा आर्टिकल है और Prelims पर्सपेक्टिव से बहुत अच्छा आर्टिकल है। आप सभी को ऑलरेडी अभी मैंने बताया कि ऑलमोस्ट सिक्सटी परसेंट जो हमारा डिफेंस सेक्टर से जो आर्म्स हैं वो किस पे डिपेंड करती हैं, रशिया पर डिपेंड करती है। और रशिया से दोस्तों अभी हमने एस फोर हंड्रेड, प्लीज़ ये नाम याद रखिएगा, एस फोर हंड्रेड हमने रशिया से परचेस करने की डील साइन करी है। एस फोर हंड्रेड क्या है दोस्तों? एस फोर हंड्रेड क्या है? मिसाइल डिफेंस सिस्टम है, बिल्कुल सही। डिफेंस सिस्टम यानी कि जो मिसाइल आती है उनको डिफेंस करेगा, एक उसकी तरह काम करेगा, ठीक है, रक्षा कर्व की तरह काम करेगा, कवच की तरह, ठीक है, ये बिल्कुल सही बात है यहाँ पर। अब दोस्तों इसको बैकड्रॉप में समझिए कि रशिया के साथ इशू चल रहा है, इवन यूक्रेन के साथ भी हमारे काफ़ी सारे डिफेंस से रिलेटेड डील्स थी, जैसे हम इंजन फ्रिगेट के लिए इंजन वहाँ से ले रहे थे, हमारे जो कई सारे हेलीकॉप्टर उनको अपग्रेड करने वाली बात थी, तो इनमें डिले हो सकता है। और इसका आप सोचिए, देखिए डायरेक्ट इंपैक्ट किस पर पड़ेगा, इंडिया की सिक्योरिटी पे पड़ेगा, बिल्कुल सही बात है, ठीक है। तो अब इस कंटेक्स्ट में एक वर्ड आता है CAATSA, countering America's adversary through sanctions. दरअसल दोस्तों ये है क्या, अमेरिका भाई साहब ये कहते हैं कि मेरे किसी के साथ लड़ाई है, मेरी किसी के साथ लड़ाई है, तो उसके साथ जिसके साथ मेरी लड़ाई है ना भाई, तू भी ट्रेड नहीं करेगा, तू भी डील नहीं करेगा। For example North Korea, Iran और क्या रशिया। अमेरिका ये कहता है कि इनके साथ में मेरी लड़ाई है, बिल्कुल सही बात है, तो एक्स वाई जेड यानी कि इंडिया भाई साहब आप भी इनके साथ में डील ट्रेड नहीं कर सकते। और ऐसा कई समय पे हुआ है। फॉर एग्जाम्पल जब ईरान के साथ उनके पंगेबाजी हुई तो उन्होंने इंडिया को कहा कि आप वहां से ऑयल मत खरीदें, और इंडिया ने उस प्रेशर में आके उस चीज को माना। अब उस चीज को मानने के नुकसान क्या हुए दोस्तों, ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूं। चाइना के साथ संबंध उनके क्या हुए, अच्छे हो गए ईरान के। उन्होंने क्या किया दोस्तों, जो हमारा गैस फील्ड थी वो भी किसको दे दिया, चाइना को दे दिया, जिसमें हम डेवलप करते। और दोस्तों जो पोर्ट है उस पर भी अब क्वेश्चन मार्क बना, चाबहार पोर्ट जो ईरान में हमने बनाया था अफगानिस्तान और सेंट्रल एशिया पे जाने के लिए। उस समय उन्होंने यह भी कहा था कि रशिया से आप एस फोर हंड्रेड भी नहीं खरीदोगे, लेकिन इंडिया कहीं ना कहीं उनको मनाने में राजी हो गया था कि भैया जो एस फोर हंड्रेड हम खरीद रहे हैं ये अपनी सिक्योरिटी के लिए खरीद रहे हैं। समझिए, देखिए इंडिया ने उस समय स्टैंड क्या लिया, इंडिया ने कहा कि आपको एक स्ट्रांग इंडिया चाहिए इस रीजन में। क्यों? क्योंकि चाइना एंड पाकिस्तान दोनों हमारे लिए बहुत बड़ा थ्रेट है। अब हमें उनसे काउंटर करने के लिए क्या चाहिए, हमें डिफेंस सिस्टम चाहिए। अब वो डिफेंस सिस्टम हमें कौन प्रोवाइड करा रहा है, रशिया प्रोवाइड करा रहा है। इसलिए मेरे प्यारे अमेरिका भाई साहब, हम आपकी इस बात को नहीं मान पाएंगे। उस समय तो हमने इस चीज को किसी ना किसी तरीके से अवॉइड कर दिया था, बट प्रेजेंट टाइम में जब इतने हार्श सैंक्शंस लगेंगे तब इंडिया इसको कैसे मैनेज कर पाएगा उस समय देखने वाली बात होगी, क्योंकि पूरा का पूरा वेस्ट इसके ऊपर में सैंक्शंस लगाएगा। अब वहां पर इंडिया कैसे अपने आप को जस्टिफाई कर पाएगा, कैसे उस ट्रेड, उस डील को आगे कंटिन्यू रख पाएगा, ये देखने वाली बात होगी। ठीक है, तो ये देख लीजिए हमारे कोलेशन में हमने क्या किया है, सिक्सटी परसेंट रशिया से हमारी आर्म्स आते हैं। ऑलरेडी मैंने उसको आपको सिपरी की रिपोर्ट पढ़ाई थी, है ना, कि इंडिया की जो ट्रेड डील है कहाँ कहाँ से है। इवन दोस्तों हम क्या, अभी देखिए, अभी हमने छः पॉइंट एक लाख A K two two hundred six assault rifles भी किससे करी थी, इन्हीं से डील करी थी, जो उत्तर प्रदेश में बनेगी, फैक्ट्री लगेगी। तो ये सब चीज़ें लिंक करिए, आपसे पूछ लेंगे राफेल कहाँ से आता है, ये कहाँ से आता है, क्या नाम है स्पाइक मसील, वो स्पाइक जो मिसाइल है वो कहाँ से आती है। तो सारी चीज़ें सब लिंक होनी चाहिए आपके एग्जाम में, Prelims में कई बार क्वेश्चन पूछ लेते हैं। और यहाँ से आपको मेंस पर्सपेक्टिव जो ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं कि इंडिया का क्यों जरूरी है सेल्फ इंडिपेंडेंट होना, सेल्फ रिलायंट होना इस सेक्टर में, ये दर्शाता है आपको कि इंडिया के जो सिक्योरिटी कंसर्न्स हैं वो वर्ल्ड, वर्ल्ड उसको क्या कर रहा है, मोल्ड कर रहा है। हम जैसे एग्जांपल लीजिए, फॉर एग्जांपल काटसा एक कंट्री की सॉवरेनिटी को डिसाइड कर रहा है। समझिए, मेरी कुछ नीड है, मेरा कुछ डायरेक्ट पंगा नहीं है उसके साथ में, फिर भी हम उनके साथ डील नहीं कर सकते क्योंकि आपका उनके साथ में लफड़ा चल रहा है, उनके साथ में इश्यू चल रहा है। यानी कि दोस्तों एक कंट्री सॉवरेन वे में डिसीजन तक नहीं ले पा रही। यही दोस्तों, यही मैं बार बार आपको समझाने की कोशिश कर, क्या प्रेजेंट टाइम में नैम इतना ज्यादा रिलायबल है, क्या प्रेजेंट टाइम में नैम इतना ज्यादा क्या नाम है एप्लीकेबल है? क्यों? क्योंकि वर्ल्ड इतना ज्यादा इंटरडिपेंडेंट है एक दूसरे के ऊपर, इंटरकनेक्टेड है, ग्लोबलाइजेशन इतनी ज्यादा हो चुकी है। देखिए कॉन्सेप्ट को मैं लिंक करने की कोशिश करता हूं हर कॉन्सेप्ट को, तो प्लीज इन चीजों को लिंक करके रखिए दोस्तों। ठीक है दोस्तों, तो आने वाले समय में इसका असर क्या होगा स्पेशली दोस्तों, देखिए हर कोई याद करके ये बैठा हुआ है कि ऑयल के प्राइसेस बढ़ जाएंगे, इन्फ्लेशन हो जाएगा, ये हो जाएगा, हो जाएगा, बट सिक्योरिटी पर्सपेक्टिव से दोस्तों प्लीज याद रखिए आने वाला समय और ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि चाइना नो डाउट दोस्तों एग्रेसिव होने वाला है, इंडिया दोस्तों नो डाउट अपना जो हिस्सा है पीओके कश्मीर, उस पर कुछ ना कुछ इनिशिएटिव लेगा। क्यों? क्योंकि दोस्तों इंडिया को पता है कि जिस दिन सीपीईसी कॉरिडोर एक्टिवेट हो गया, वर्किंग हो गया, उसके बाद में उस एरिया को वापस ले पाना थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि चाइना का पूरा का पूरा क्या है वहां पर इन्वेस्टमेंट है। तो सबसे सही टाइम क्या होगा, उससे पहले ही उस पर कुछ एक्शन लेने का। तो यानी कि इन दोनों सिनेरियो में दोस्तों इंडिया के लिए सेल्फ डिपेंडेंट और सिक्योरिटी पर्सपेक्टिव से क्या होना, थोड़ा सा मजबूत होना इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब इस स्फीयर में दोस्तों अगर काटसा ऐसे सैंक्शंस लगते हैं, और देखिए ऐसे सैंक्शन सिर्फ आर्म्स नहीं, स्विफ्ट।
से अगर नहीं होगा दोस्तों तो भी प्रॉब्लम है, इंडिया की जो ट्रेड होती है वो भी प्रॉब्लम है। अब इंडिया ने इसका सॉल्यूशन क्या ढूंढा, आपको ऑलरेडी बताया, रुपी बेस्ड मैकेनिज्म। अब दोस्तों कल मैं एक आर्टिकल पढ़ रहा था, उसमें एक और बहुत अच्छा सजेशन दिया गया कि क्यों ना आने वाले समय में अगर ऐसा हो जाए कि इंडिया का जो यूपीआई है, जैसे गूगल पे, एप्पल पे उन्होंने बंद कर दिया, तो आने वाले समय में अगर इंडिया का गूगल पे जो यूपीआई है वो वर्ल्ड के अंदर में एक्सपोर्ट करना शुरू कर दें, अदर अदर कंट्रीज यूज करना शुरू करें, तो इंडिया के लिए कितनी बड़ी कैपेबिलिटी होगी, कितनी बड़ी साइंस एंड टेक्नोलॉजी में डेवलपमेंट होगी। तो ये सब चीज़ें इंटरलिंक करके चलिए, एग्जाम के पर्सपेक्टिव से सारी की सारी चीज़ें क्या है, इंपॉर्टेंट हो जाती है। क्लियर है दोस्तों? ठीक है, क्लियर है। देखिए हर टॉपिक को सिर्फ ऐसे मत पढ़ा करिए कि ये हो गया वो हो गया ऐसा हो गया, हर चीज को आपको मेंस के पर्सपेक्टिव से पढ़ने की जरूरत है। जैसे मैं एग्जांपल देता हूं आपको, इंटरव्यू में, यूपीएससी के इंटरव्यू में या फिर स्टेट पीएससी के इंटरव्यू में, वो आपसे ऐसे पूछेंगे आप यहां से बिलोंग करते हैं, अच्छा वहां पर ये है, ये जो सोशल मीडिया पे चल रहा होता है ना इंटरव्यू, यूपीएससी में पूछा गया सवाल, ये सब नहीं पूछे जाते यार, ये सब कोई बकवास होती है। यूपीएससी में जब क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो वो आपकी नॉलेज को नहीं चेक नहीं करते, वो आपके आपके जो अंडरस्टैंडिंग है, कॉन्सेप्ट्स को चेक करने की कोशिश करते हैं, आपके साथ आपकी पर्सनैलिटी को चेक करने की कोशिश करते हैं, तो लिंक वो निकालते हैं क्वेश्चंस के साथ। ठीक है दोस्तों, क्लियर है। अगला जो है आर्टिकल, ये सिर्फ आर्टिकल था, सिर्फ और सिर्फ एक छोटी सी न्यूज़ है, सिर्फ एक न्यूज़ है कि पॉक्सो केस के अंदर में जो एक्टर साहब हैं, आपको सभी को पता है, आ, महेश मांजरेकर जी, उनको अभी क्या मिली है दोस्तों, क्या मिली है, प्रोटेक्शन मिली है इनको, ठीक है, पॉक्सो एक्ट के। तो आपके लिए पॉक्सो एक्ट इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्यों? क्योंकि रिसेंटली तीन चार चीजें हुई हैं। एक, मुंबई हाईकोर्ट का आपको जजमेंट याद होगा जिसको सुप्रीम कोर्ट ने बाद में क्वैश कर दिया, सेक्सुअल हैरेसमेंट। दरअसल दोस्तों सेक्सुअल हैरेसमेंट हर लेवल पर होता है, बट सबसे ज्यादा वल्नरेबल कौन सा सेक्शन है? बच्चे, 18 साल से कम बच्चे, उनके साथ में सेक्सुअल हैरेसमेंट होता है, वो बहुत वल्नरेबल है। अब दोस्तों उस स्फीयर में रिसेंटली गवर्नमेंट ने क्या किया, उसमें 2019 में अमेंडमेंट किया पॉक्सो एक्ट में, क्योंकि रिसेंटली बहुत सारे क्राइम्स ऐसे देखे गए जहाँ पे नाबालिग बच्चों के साथ में रेप, उनके साथ सेक्सुअल असॉल्ट, ऐसी चीज़ें काफ़ी सारी देखने को मिली। तो इसलिए उसको क्या किया हमने, उसको अमेंड कर दिया गया पॉक्सो एक्ट को, और हमने कहा इसके अंदर में डेथ पेनल्टी भी ऐड कर दी। आप सभी को पता ही है सारी चीज़ें, ये एक रीजन है, ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। दूसरा, महाराष्ट्र की हाई कोर्ट ने, मुंबई हाई कोर्ट ने एक वर्डिक्ट दिया कि हम इसको सेक्सुअल असॉल्ट में नहीं लेंगे। क्यों? क्योंकि स्किन टू स्किन कांटेक्ट नहीं हुआ, उसका बहुत ज्यादा भर्त्सना हुई। ये क्या माइंडसेट है? आप जहां पर आपको प्रोटेक्शन प्रोवाइड करानी है, जहां पर आपको किसकी, इसके लिए, मतलब इस एक्ट के तहत में जो विक्टिम है उसको प्रोटेक्शन प्रोवाइड करानी है, आप लाइन बाय लाइन इंटरप्रिटेशन कर रहे हैं। और यहां पर सुप्रीम कोर्ट ने भी यह बात बोली कि हम आपके इस ऑर्डर को क्वैश करते हैं, और साथ में यह भी उन्होंने कहा कि जब पूरा वर्ल्ड या फिर इवन इंडिया की सुप्रीम कोर्ट, देखिए इंडिया की सुप्रीम कोर्ट बहुत लिबरल तरीके से उन्होंने काम किया, कई सारे फंडामेंटल राइट्स को हमारे को एक्स्ट्रा दिए हैं इंटरप्रिटेशन के बेसिस पे, वहां पर अगर आप सिर्फ लाइन बाय लाइन इंटरप्रिटेशन करोगे किसी भी एक्ट की, तो वो सही मायने में जस्टिफिकेशन नहीं हो पाएगा।
और इस कंटेक्स्ट में दोस्तों ये पॉक्सो एक्ट बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। चाइल्ड, चाइल्ड से रिलेटेड वल्नरेबिलिटी ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो पॉक्सो एक्ट है क्या? Protection of children from sexual offence act 2012 में लागू हुआ। अब दो चीजें फैक्ट बताना चाहता हूं। एक, एज याद रखिएगा 18 साल से कम। दूसरी चीज बिल्कुल याद रखिएगा, ये जेंडर न्यूट्रल है। यहां पर बच्चों की बात हो रही है, लड़की बच्चे या लड़का बच्चा उसकी बात नहीं हो रही है, बच्चों की बात हो रही है, चिल्ड्रंस की बात हो रही है, यानी कि जेंडर न्यूट्रल है। इस एक्ट के कुछ प्रोविजंस हैं, यानी कि आपके ऊपर या मेरे ऊपर में ये जिम्मेदारी बनती है कि अगर हमें कुछ पता है ऐसी कोई चीज हो रही है तो क्या करना है, वो इन्फॉर्म करना पब्लिक अथॉरिटी को, पुलिस को इन्फॉर्म करना। अगर नहीं करते हैं तो ये क्या है, हमारे लिए क्राइम है। ठीक है, पहली बात। दूसरा ये भी है कि पुलिस यहां पर इन्वेस्टिगेशन तो करती है, साथ में इस एक्ट के तहत में उनको क्या करती है, प्रोटेक्ट भी करती है बच्चों को, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट। और एक और चीज, कोई टाइम लिमिट नहीं है इस एक्ट के तहत में कि आपको इतने ही टाइम के अंदर में क्या करना पड़ेगा, रिपोर्ट करना पड़ेगा, आप कभी भी कर सकते हैं। दो तीन चीजें होंगी। और तीसरी चीज दोस्तों, अभी दोस्तों हमने क्या किया, इसके अंदर में अमेंडमेंट किया है और इसके अंदर डेथ पेनल्टी भी इंक्लूड करी है हीनस क्राइम के अंदर। अब दोस्तों एक और चीज, इन्होंने काफी सारी चीजें डिफाइन करी है इस एक्ट के अंदर में कि सेक्सुअल असॉल्ट के अंदर में क्या क्या चीजें आती हैं, पेनिट्रेटिव, नॉन पेनिट्रेटिव, और दूसरी चीज क्या होगी आपके पोर्नोग्राफी। कई बार ऐसा भी देखा गया दोस्तों, देखिए इंडिया में जहां पर ऑलरेडी इन सब चीज़ों को लेकर बात करना या बताना ऑलरेडी इतना ज़्यादा स्टिग्मा है, स्टिग्मेटाइज किया जाता है, वहाँ पर कोर्ट के या किसी ऐसी अथॉरिटी के ऐसे बयान आना वो थोड़ा सा और ज़्यादा क्या करता है, कॉन्स्ट्रेंट करता है। हमारे दोस्तों कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर में चिल्ड्रन और विमेन सबसे ज़्यादा वल्नरेबल हैं, S C, S T, O B C vulnerable है, इस कारण से इनके लिए स्पेशल अफर्मेटिव एक्शंस प्रोविजंस लाए गए। यानी कि उस समय कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में संविधान निर्माताओं ने भी समझा कि कितनी ज़्यादा जरूरत है इनके लिए। और वहां पर दोस्तों हमने इस एक्ट को जब लागू किया है तो अगर इसका सही मायने में इंप्लीमेंटेशन ना हो पाए या इसकी वर्ड टू वर्ड इंटरप्रिटेशन के कारण में कोई बच के चला जाए तो ये किसके लिए, हमारे सोसाइटी का एज ए सिस्टम का क्या होता है दोस्तों, फेलियर होता है। तो इस कंटेक्स्ट में प्लीज याद रखिएगा, एग्जाम में ये चीज लिंक करिए, क्योंकि वल्नरेबल सेक्शन जीएस पेपर 2 अगर उठा के देखें का सिलेबस, उसके अंदर में वल्नरेबल सेक्शन स्पेशली मेंशन है। और वल्नरेबल कौन कौन से, चिल्ड्रन, वुमेन और एस सी, एस टी, ओबीसी। ठीक है दोस्तों, तो इस पर्सपेक्टिव से ये क्या हो जाता है, इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए, ये चीज इंपॉर्टेंट है। तो पॉक्सो मेरे को ऐसा लगता है Prelims में क्वेश्चन आ सकता है, और अगर आएगा Mains में तो आपको ये क्वेश्चन आ सकता है कि कैसे, क्योंकि देखिए 2022 है आज।
और 2012 में आया था। तो यूपीएससी की बहुत ज्यादा टेंडेंसी रही है कि 10 साल 20 साल पे किसी एक्ट के ऊपर में क्वेश्चन पूछने। तो हो सकता है वो ये कहे कि critically analyse past 10 years या डिकेड ऑफ पॉक्सो इंप्लीमेंटेशन। तो आपको ये सब चीजें वहां पर क्या करनी पड़ेंगी, लिस्ट डाउन करनी पड़ेंगी। वहां पर ये सारी सारी चीजें आपको क्या होनी चाहिए, पता होनी चाहिए। ठीक है दोस्तों, क्लियर है? क्लियर है? क्लियर है दोस्तों? चलें आगे बढ़े अगले आर्टिकल की तरफ। चलिए अगला आर्टिकल देखते हैं, जियो टैगिंग ऑफ वक्फ प्रॉपर्टीज। किसी ने क्वेश्चन पूछा कि क्यों इंडिया अंडर प्रेशर आता है। दोस्त वही मैंने आपको बताया, इंटरडिपेंडेंट। इंडिया की अपने सिक्योरिटी थ्रेट है, इंडिया को सिक्योरिटी थ्रेट है, इंडिया को अपने वहां पर सिक्योरिटी कंसर्न के रिगार्डिंग मिसाइल चाहिए, डिफेंस सिस्टम चाहिए। ये पहली बात तो ये होगी। दूसरी बात ये होगी कि हम दूसरे की उसमें क्यों आते हैं, क्योंकि यूएसए के साथ में भी हमारे इंटरेस्ट हैं। अब अगर ऑलरेडी कई बार डिस्कस कर चुका हूं, अगर चाइना को आपको टैकल करना है, काउंटर करना है, तो आपको यूएसए चाहिए ही चाहिए, क्योंकि चाइना को काउंटर करने के लिए स्ट्रांग नेवीज चाहिए। क्या चाहिए? स्ट्रांग नेवीज चाहिए, और वहां पर रशिया आपकी हेल्प नहीं कर पाएगा। पहली बात तो ये। दूसरी बात एक और चीज समझिए, अगर इकोनॉमिक तरीके से देखा जाए तो वेस्ट बहुत ज्यादा स्ट्रांग है रशिया की कंपैरिजन। ठीक है दोस्तों, तो उस कंपैरिजन में भी देखा जाए तो इंडिया को ये एक डायलमा है, शुरू से रहा है कि भैया रशिया की तरफ जाए या क्या करें, यूएसए की तरफ जाए। और इसीलिए प्रेजेंट टाइम में हमारी गवर्नमेंट ने कॉन्फ्लिक्टिंग एंटिटीज के बीच में कैसे रहना है ये फॉरेन पॉलिसी अपनाई है। और अभी आपको मैंने बताया कि हमें यूएसए के साथ भी रहना है, रशिया के साथ भी रहना है। और एस फोर हंड्रेड पे जब बात हुई थी तो हमने यूएसए को मना लिया था कि भैया एस फोर हंड्रेड हमें चाहिए होगा हमारी सिक्योरिटी। इसको बोलते हैं कॉन्फ्लिक्टिंग एंटिटीज को मैनेज करना। ठीक है दोस्तों, तो आई थिंक आपको ये चीज बिल्कुल क्लियर हो चुकी है। अब बात है geo tagging of Waqf properties. दोस्तों वक्फ प्रॉपर्टीज जो हैं पूरे भारत के अंदर में सबसे ज्यादा अगर प्रॉपर्टीज किसी के पास में है तो वक्फ बोर्ड के पास में प्रॉपर्टीज। अब दरअसल आपको पता है जब प्रॉपर्टीज होती हैं तो उनका एनक्रोचमेंट बहुत ज़्यादा होता है, क्योंकि इतनी ज़्यादा प्रॉपर्टी उनका मैनेजमेंट नहीं हो पाता है, उनकी बहुत सारी समस्याएं होती हैं, उनको आपकी रख रखाव नहीं हो पाता, उसके कारण में कई सारे लोग उस पर एनक्रोचमेंट कर लेते हैं, उस पर अधिकार जमा लेते हैं। इस कारण से उनका सही मायने में चीज़ हो सके उसके लिए क्या किया गया था, तो काफ़ी समय से चल रही थी कि जियो टैगिंग की जाए। क्या किया जाए? जियो टैगिंग की जाए। जियो टैगिंग का मतलब क्या? मतलब एक तरह से हमारे रिकॉर्ड के अंदर में हम क्या करेंगे, उस लोकेशन के कोऑर्डिनेट्स और उस कोऑर्डिनेट से रिलेटेड वहां की इमेजेस, पिक्चर्स, उनको क्या करेंगे, स्टोर करेंगे, यानी कि जियो टैगिंग करेंगे, उनको आइडेंटिफाई करेंगे हम। ठीक है, तो वो जियो टैगिंग करने के लिए मिनिस्ट्री ऑफ माइनॉरिटी अफेयर्स की क्या थी, एक स्कीम थी दोस्तों, प्लीज याद रखिएगा, कौमी वक्फ बोर्ड तरक्याती स्कीम्स, प्लीज याद रखिएगा। उसको दोबारा से टाइम बढ़ा दिया गया है कि 2023 तक हम कंप्लीट कर लेंगे। मैं इसको इसलिए लेकर आया हूं बस कि आपसे पूछ लेंगे कि ये स्कीम किससे रिलेटेड है, तो प्लीज याद रखना है जियो टैगिंग से रिलेटेड है, पहला पॉइंट। और दोस्तों किसका है, माइनॉरिटी।
प्लीज याद रखना, क्योंकि आपको पता है इस समय पे प्रेजेंट टाइम में बहुत ज़्यादा ये चल रहा है गवर्नमेंट की तरफ से कि जितनी भी प्रॉपर्टीज़ हैं, आइडल जो पड़ी प्रॉपर्टीज़ है, उनको कैसे मोनेटाइज किया जाए, कैसे उन एसेट्स को मोनेटाइज किया जाए, कैसे उन एसेट के जो वेस्टेज हो रही है उसको कम किया जाए। तो उसके रिगार्डिंग ये स्कीम को प्लीज़ याद रखिएगा। ठीक है दोस्तों, जियो टैगिंग याद रहेगा एग्जाम पर्सपेक्टिव से। ठीक है दोस्तों, इसके बेनिफिट्स क्या क्या हैं, मोनेटा एसेट का मोनेटाइज किया जा सकता है, एसेट को मोनेटाइज किया जा सकता है। क्या किया जाएगा दूसरा, क्या किया जाएगा, एनक्रोचमेंट को रोका जा सकता है, एनक्रोचमेंट को रोका जा सकता है दोस्तों। और तीसरी चीज, सबसे बड़ी चीज, सबसे बड़ी चीज क्या है, जो बेनामी प्रॉपर्टीज है, जो बेनामी प्रॉपर्टीज उनको भी आइडेंटिफाई किया जा सकता है। ये सारे के सारे इसके क्या होंगे, जियो टैगिंग के बेनिफिट होंगे। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं अगले आर्टिकल की तरफ। अगला आर्टिकल, अगला आर्टिकल वक्फ क्या है? वक्फ जो रिलीजियस, जैसे हिंदू है, हिंदुइज्म, ऐसे इस्लाम, इस्लाम की जो सारी की सारी चीज़ों को मैनेज करता है वो वक्फ बोर्ड करता है। ठीक है, मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के बारे में आपने सुना होगा, वक्फ बोर्ड के बारे में आपने सुना होगा, तो वहाँ से रिलेटेड। ठीक है, क्लियर। चलिए अगला जो आर्टिकल है चिप्स से रिलेटेड आर्टिकल, सेमीकंडक्टर ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। सारे के सारे सेमीकंडक्टर चाइना, ताइवान यहाँ पर बना करते। कोविड आया, कोविड ने उस सप्लाई चेन को ख़त्म कर दिया। इससे हमें एहसास हुआ, पूरे वर्ल्ड को ये रियलाइज़ हुआ कि क्या हम ज़्यादातर डिपेंडेंट किसके ऊपर में है, रशिया, इसके चाइना के ऊपर में डिपेंडेंट है। अब उससे प्रॉब्लम क्या है दोस्तों, ये सेमीकंडक्टर्स आपके हर जगह पे यूज़ होते हैं, इलेक्ट्रॉनिक्स हो जाए, इवन आपकी गाड़ियों तक में यूज़ होते हैं, घर में छोटे छोटे जो जो भी कंपोनेंट्स आप यूज़ करते हो वहाँ पर ये यूज़ होता है सेमीकंडक्टर। अब खुद सोचिए, जब सेमीकंडक्टर का सप्लाई नहीं हो रहा, सेमीकंडक्टर का सप्लाई नहीं हो रहा तो उन जो इंडस्ट्रीज लगी हैं वहाँ पर मैन्युफैक्चरिंग नहीं हो पा रही होगी, और जो मैन्युफैक्चरिंग नहीं हो रही होगी तो दोस्तों जॉब पर भी तो असर पड़ता है। अब जब जॉब पर असर पड़ता है तो लोगों की इनकम नहीं होती है। अब इनकम नहीं होगी दोस्तों तो डिमांड नहीं होगी। अब जब डिमांड नहीं होगी दोस्तों तो क्या होगा, ग्रोथ कहां से होगी? यानी कि दोस्तों कितना सर्कुलर इंपैक्ट पड़ता है एक छोटी सी चीज का। अब इस चीज को ध्यान में रखते हुए आप सभी को पता है कि ईयू ने भी ये ऐलान किया कि वो क्या करेंगे, अपने की सारी की सारी क्या है करेंगे, वहां पे सेमीकंडक्टिंग की मैन्युफैक्चरिंग को बढ़ाएंगे। इंडिया ने भी क्या ऐलान किया कि हम क्या करेंगे, सेमीकंडक्टर से रिलेटेड डिजाइन लिंक्ड इंसेंटिव एक स्कीम शुरू करेंगे। सारी की सारी चीजें। तो ये याद रखिए कि अभी चिप की शॉर्टेज के कारण में जो आपका ऑटो सेक्टर है उसमें भी बहुत ज़्यादा कमी आई। अगर आप देखिए, इसलिए आपने देखा होगा कि आ, क्या नाम है, जो इलेक्ट्रॉनिक्स के प्रोडक्ट हैं, कंप्यूटर के जो प्रोडक्ट्स हैं, वहाँ पर रेट बढ़ गए हैं बहुत ज़्यादा। वो इसका मेन रीजन ये बताया जाता है। अगर आप ग्राफिक कार्ड्स की बात करें, अभी मैं रिसेंटली ग्राफिक कार्ड्स के बारे में मार्केट में गया तो वहाँ पर मेरी बात हो रही थी, तो वहाँ पर भी उन्होंने मुझे बताया कि पीछे से माल ही नहीं आ रहा, यानी कि सप्लाई साइड। अब आप समझिए, देखिए लिंक समझिए, सप्लाई साइड, अब माल नहीं आ रहा, इसके कारण में दोस्तों पता है क्या हो रहा है, जो नया तो आ नहीं रहा, जो पुराना है ना, जो ओल्ड, उनकी रीसेल वैल्यू बढ़ गई है, ब्लैक मार्केटिंग भी हो रही है, बहुत ज्यादा हो रहा है। तो इन सब चीजों को लिंक करके, सप्लाई डिमांड, इन सब चीजों को लिंक करके रखिए दोस्तों, बिल्कुल इन सब चीजों। तो इसलिए इंडिया ने ये सोचा है कि हम क्या करेंगे, इंडिपेंडेंट बनेंगे और ग्लोबल हब बनेंगे। किसका, किसका दोस्तों, सेमीकंडक्टर के अंदर, सेमीकंडक्टर के अंदर। और इससे रिलेटेड एक स्कीम याद रखिएगा, ऑलरेडी कई बार पढ़ा चुका हूं, फिर से याद कर रहा हूं, डिजाइन लिंक्ड इंसेंटिव। जैसे क्या था दोस्तों, प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव। जब हमें पता चला कि हम कितनी सारी चीजों पे चाइना पे डिपेंडेंट करते हैं, तो लास्ट ईयर हमने आत्मनिर्भर भारत कैंपेन शुरू किया और उसके बाद में हमने प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम शुरू करी, जिसके अंदर में हमने कहा कि भैया एक्स कंपनी हो, ये वाई प्रोडक्ट बनाते थे अभी तक, लेकिन ये ज्यादातर चीजें कहां से आती है, चाइना से आती थी, आप इसका प्रोडक्शन बढ़ा दीजिए, वाई प्लस हंड्रेड कर दीजिए, ये जो एक्स्ट्रा प्रोडक्शन आपने किया है इसके लिए हम आपको क्या करेंगे, इंसेंटिव प्रोवाइड कराएंगे, यानी कि आत्मनिर्भर बनना है। ऐसे ही दोस्तों डिजाइन लिंक्ड इंसेंटिव, यानी कि जो क्या है, गवर्नमेंट हेल्प करेगी स्टार्टअप्स को कि आप यहां पर डिजाइन करिए, यहां पर प्रोडक्शन करिए और उसके बाद में हमें आत्मनिर्भर बनाइए। और उसके लिए क्या चाहिए, रिसर्च एंड डेवलपमेंट चाहिए, उसके लिए मॉनेटरी बेनिफिट चाहिए। ये सारी चीजें क्या सरकार पहुंचाने वाली है इसके अंदर में, डिजाइन लिंक्ड इंसेंटिव के अंदर, ठीक है दोस्तों, जिससे आप आने वाले समय में सेल्फ रिलायंट हो सके, इंडिपेंडेंट हो सके, क्योंकि आने वाले ऐसे किसी क्रंच से बचा जा सके, क्योंकि कैस्केडिंग इफेक्ट्स होते हैं। ठीक है दोस्तों, क्लियर है, क्लियर है दोस्तों, क्लियर है? किसी को भी कोई डाउट अभी तक, अभी तक किसी को भी कोई डाउट तो बताइए। अगला आर्टिकल बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपके इकोनॉमी से रिलेटेड, इकोनॉमी से रिलेटेड। यूक्रेन रशिया के बीच में प्रॉब्लम चल रही है, अब उसके इंपैक्ट कैसे कैसे पड़ेंगे। फर्टिलाइजर पढ़ाया, फर्टिलाइजर हम ज़्यादातर वहां से इंपोर्ट करते हैं, क्या करते हैं समझिए। देखिए सबसे पहले ऑयल के प्राइसेस समझिए, ऑयल के प्राइसेस इंक्रीज हो रहे हैं, एनर्जी गैस के प्राइसेस इंक्रीज हो रहे हैं, इनसे क्या होगा दोस्तों, इंडिया में भी इनके प्राइसेस क्या होंगे, इंक्रीज होंगे। एडिबल ऑयल्स उनके प्राइसेस भी क्या होंगे, इंक्रीज होंगे। बिल्कुल सही बात है। ये क्या नहीं कि इन्फ्लेशन, महंगाई धीरे धीरे इंडिया में बढ़ती जाएगी। आप खुद सोचिए, ऑयल के प्राइसेस बढ़ेंगे, ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट बढ़ेगी, ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट बढ़ेगी तो जिस जो आप चीज़ घर में खरीदते हो वो भी महंगा होता जाएगा। समझिए, इन सब चीज़ों को लिंक समझती समझते जाइए। पेट्रोल डीजल तो दाम महंगे होंगे ही, फर्टिलाइजर हम ज़्यादातर कहाँ से इंपोर्ट करते थे, रशिया से और यूक्रेन, दोनों को मिलाकर। अगर मान के चलिए हम यहां से क्या करेंगे, यहां से हमारे इंपोर्ट कम हो जाएगा तो क्या है, क्रॉप प्रोडक्शन कम होगा, क्रॉप प्रोडक्शन कम होगा तो फूड सिक्योरिटी पे भी क्या पड़ेगा, इशू पड़ेगा। और प्रोडक्शन कम होगा तो दोस्तों क्या हो जाएगा, सप्लाई कम हो जाएगी, सप्लाई कम हो जाएगी तो दोबारा से क्या हो जाएगी, महंगाई बढ़ जाएगी, महंगाई बढ़ जाएगी, इन्फ्लेशन। ठीक है दोस्तों, लिंक करिए सभी सारी सारी चीजों को। यहां पर आप कॉफी बहुत ज्यादा एक्सपोर्ट करते हो, कहां पर, यही यूक्रेन और रशिया के अंदर में। आने वाले समय में अगर मान के चले कॉफी का एक्सपोर्ट कम हो गया तो भी इंडिया के लिए क्या है, ये सारी की सारी चीजें इंटरलिंक्ड है आपस में। अब ये सब चीजें किस पे असर कर रही हैं, हमारे करंट अकाउंट डेफिसिट पे कर रहे हैं। करंट अकाउंट डेफिसिट, तो करंट अकाउंट डेफिसिट एक्चुअली में होता क्या है, देखिए इन्फ्लेशन बढ़ेगा, करंट अकाउंट डेफिसिट हो जाएगा और हमारा रुपया भी गिर जाएगा। ऑलरेडी रिलेशन बता चुका हूं कि आप ज़्यादा पैसा देंगे, ज़्यादा पैसा देंगे तो उसके कारण में क्या होगा, सप्लाई आप रुपए की ज़्यादा कर देंगे। जब रुपए की सप्लाई बहुत ज़्यादा होगी तो रुपया ऑटोमेटिकली और गिरना शुरू हो जाएगा। यहाँ तक ऑलरेडी हम सब कर चुके हैं। अब बात आती है करंट अकाउंट डेफिसिट, ये क्या है भैया? तो इसको समझने के लिए आपको बैलेंस ऑफ पेमेंट समझना पड़ेगा। BOP, BOP, balance of payment. Balance of payment इस सरल भाषा में समझाऊं तो आपके घर में जैसे मान के चलिए कुछ भी सामान आ रहा है या जा रहा है, उसका आपने हिसाब कर लिया, एक रजिस्टर बना लिया, उसको बोलते हैं बैलेंस ऑफ पेमेंट। यानी कि एक देश के अंदर में क्या चीज हम एक्सपोर्ट कर रहे हैं, क्या चीज अब हम इंपोर्ट कर रहे हैं, उसके एक रजिस्टर को यानी कि उसके अकाउंट को एक पर्टिकुलर टाइम के अंदर में उसको हम करते हैं तो उसको बोलते हैं बैलेंस ऑफ पेमेंट। अब बैलेंस ऑफ पेमेंट के अंदर में दो तरह के अकाउंट होते हैं, क्योंकि ऐसा तो नहीं है हर चीज एक ही जगह पे लिख दी जाए, क्योंकि हम घर में भी अलग अलग कैटेगराइज करते हैं ना, ये खाने का सामान हो गया, ये पहनने ओढ़ने का सामान हो गया, ये गाड़ी के सामान हो गया, तो ऐसे करते हैं ना। ऐसे ही दोस्तों दो अकाउंट बनाए हैं, एक करंट अकाउंट और एक कैपिटल अकाउंट इसके अंदर में। अब कैपिटल अकाउंट में क्या होगा, कैपिटल मतलब एसेट, समझिए इस चीज को। कैपिटल में वो चीजें होती हैं जहां से आपको बाद में रेवेन्यू मिल सकता है, कैपिटल यानी कि एसेट। अब फॉर एग्जांपल कई सारे बच्चे इसमें कंफ्यूज होते हैं लोन वाले कॉन्सेप्ट में। मान के चलिए यूएसए ने इंडिया को लोन दिया, क्या दिया, लोन दिया, या फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट एफडीआई आया, एफआई आया, कुछ भी आया, तो ये क्या है, यूएसए का ये एसेट है। क्यों? क्योंकि यूएसए को ये चीज बाद में दोबारा मिलेगी इंटरेस्ट के साथ में, बेनिफिट्स के साथ। और इंडिया की ये क्या है, लायबिलिटी है, यानी कि हमें दोबारा से ये चीज पे करना है। तो इसीलिए आपने जब बजट पढ़ते होंगे तो कैपिटल रिसीट, कैपिटल एक्सपेंडिचर ये सब पढ़ते होंगे, या लिंक करिए सारी सारी चीजें। तो कैपिटल इसी को कहते हैं लोन। तो लोन आपने पे कर दिया, मेरे पास सौ रुपए की उधारी थी, मैंने सौ रुपए पे कर दिए, तो दोस्तों ये क्या हो गया, मेरे यहां से लायबिलिटी कम हो गई, मेरे यहां से लायबिलिटी कम हो गई, क्या होगी, मेरी उधारी नहीं बची। लेकिन जिसने मेरे को लोन दिया था, मान के चलिए एसबीआई ने लोन दिया था, तो उसका क्या होगा, एसेट कम हो जाएगा।
क्या हो जाएगा? एसेट कम हो जाएगा। क्यों? क्योंकि उसके अभी उसके पास एसेट था, भैया मेरे को सौ रुपए वापस मिलेंगे, अब सौ रुपए मिल गए, यानी कि उसके पास एक एसेट कम हो गया। ये कैपिटल रिसीट से लिंक करिए दोस्तों, कैपिटल लिंक रिसीट से, वहां पर जो कैपिटल एक्सपेंडिचर कैपिटल रिसीट उसको लिंक कर लीजिए, ठीक है। तो ये capital expenditure capital current account, और करंट अकाउंट में जो प्रेजेंट टाइम में जो विजिबल चीजें हैं उनको हम लिखते हैं। जैसे मान के ऑयल लिख लिया, सर्विसेज हम इधर से उधर ट्रांसपोर्ट कर रहे हैं, कुछ सामान मंगा रहे हैं, कुछ सामान भेज रहे हैं, उनको हम क्या करते हैं करंट अकाउंट के अंदर में लिंक करते हैं। तो एक बार देख लेते हैं तो करंट अकाउंट में क्या क्या चीजें होती हैं, उसको हम दो जगह पे क्लासीफाई करते हैं, एक विजिबल और एक इनविजिबल। विजिबल में क्या, गुड्स, सामान, गुड्स। अब ये हमेशा मैक्सिमम टाइम पे क्या रहता है, हम ज्यादा क्या करते हैं, इंपोर्ट करते हैं। क्या करते हैं, इंपोर्ट करते हैं, एक्सपोर्ट हमारा कम होता है। इनविजिबल में क्या क्या हो सकती है, सर्विसेज, बैंक की सर्विसेज, इंश्योरेंस की सर्विसेज, आईटी सेक्टर की सर्विसेज हम बाहर प्रोवाइड बहुत ज्यादा करते हैं, यह हमारा सरप्लस में रहता है। इनकम, इसको ऐसे याद कर लीजिए, एस I T, इसके अंदर में इन, इनविजिबल के अंदर में आता है। यूपीएससी Prelims में क्वेश्चन पूछा जाता है कि कौन से किस किस के कंपोनेंट है, तो याद रखिएगा। सर्विसेज क्या होती हैं, सरप्लस में होती हैं। इनकम, इनकम तीन तरीके से हो सकता है। प्रॉफिट, कहीं से मुझे डिविडेंड मिला, प्रॉफिट। इंटरेस्ट, कहीं पर क्या है, मैंने क्या कहीं पे पैसा लगाया था वहां से उधार से इंटरेस्ट आया। और तीसरा क्या है, डिविडेंड। ये हमेशा हमारा डेफिसिट, डेफिसिट में ही रहता है मैक्सिमम टाइम पे। और इसीलिए दोस्तों अभी देखिए ये सारी की सारी चीजें, ठीक है। ट्रांसफर, रेमिटेंसेस, जो बाहर से पैसा लोग भेजते हैं, इसलिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है हमारे करंट अकाउंट डेफिसिट के अंदर में, ठीक है। डोनेशंस, गिफ्ट्स, ये हमारा सरप्लस में रहता है क्योंकि हमारे यहाँ पर सरप्लस रेमिटेंसेस। तो प्लीज लिंक करके रखिए करंट अकाउंट डेफिसिट। अब इसका ये क्या होगा, ये बढ़ जाएगा, करंट अकाउंट डेफिसिट हमारा बढ़ जाएगा। क्यों बढ़ जाएगा? क्योंकि गुड्स के अंदर में ऑयल आता है, ऑयल के प्राइसेस बढ़ेंगे, यानी कि दोस्तों हमारा इंपोर्ट बढ़ेगा, एक्सपोर्ट तो उतना ही का उतना है, और इससे क्या होगा, डेफिसिट बढ़ता जाएगा। और दोस्तों इससे डेफिसिट के बढ़ने से जो हमारे क्या होता है, करेंसी, कंट्री की रेटिंग्स, उस पर क्या पड़ता है, असर पड़ता है। प्लीज याद रखिएगा इन सब चीजों, ठीक है दोस्तों। क्लियर है? क्लियर है दोस्तों। अगला देखिए capital account. Capital account, capital आ रहा है, इन्वेस्टमेंट आ रही है एफडीआई एफआई के रूप में, क्या है, सरप्लस में है। लोन आ रहा है सॉवरेन से, कमर्शियल, वो भी आता है। सॉवरेन का मतलब कोई गवर्नमेंट दे रही है, ठीक है दोस्तों। कमर्शियल यानी कि कोई कंपनी से हम ले रहे हैं, कोई बैंक से ले रहे हैं, ठीक है। और एनआरआई अकाउंट, वहां से भी रेमिटेंसेस, डोनेशन, गिफ्ट्स आ रहे हैं, वो भी सरप्लस में रहता है। तो प्लीज कैपिटल अकाउंट हमारा हमेशा क्या रहता है, मैक्सिमम चांसेस में हमेशा क्या रहता है, हमेशा सरप्लस में ही रहता है। परेशानी कौन करता है, करंट अकाउंट, वो हमेशा डेफिसिट में रहता है, और उसके कारण हमारा बैलेंस ऑफ पेमेंट क्या रहता है, गड़बड़ रहता है। और बैलेंस ऑफ पेमेंट गड़बड़ रहने के कारण हमारी करेंसी क्या होती है, उसकी वैल्यू कम होती जाती है, यानी कि डिवैल्यूएशन की तरफ जाता रहता है, ठीक है दोस्तों। क्लियर है? क्लियर है? किसी को भी कोई डाउट?
किसी को भी कोई डाउट यहां से? तो ये मैंने समझाने की कोशिश की आज कि करंट अकाउंट डेफिसिट इन सब चीज़ों का लिंक क्या है। अगर आपको अभी भी समझ में नहीं आ रहा तो ये सोचिए कि अगर मान के चलिए आप इंपोर्ट बहुत ज़्यादा करते हो एक्सपोर्ट के रिस्पेक्ट में, इंपोर्ट आपका बहुत ज़्यादा है, तो इसका इंपैक्ट करेंसी पे कैसे पड़ता है वो समझाने की कोशिश करता हूँ। ये रही करेंसी, इंपोर्ट कर रहे हो, किसमें कर रहे हो, आपके पास में रुपए हैं और दूसरी तरफ में क्या है, लेकिन डील किसमें होती है, डॉलर में होती है। तो आप बैंक के पास जाओगे, कहोगे भैया मुझे ये तेल मंगाना है, ये मान के चलिए ऑयल मंगाना है और आपको आपको इंपोर्ट करना है, तो ये लीजिए सौ रुपये फॉर एग्जाम्पल, एक डॉलर के साथ एक्सचेंज कर लीजिए। यानी कि दोस्तों आपने दिया क्या, रुपए दिए, और डिमांड किसकी कर रहे हो, डॉलर की कर रहे हो। तो आपने हमेशा देखा होगा जब भी डिमांड किसी की होती है तो वो क्या होती है, उसकी वैल्यूएशन हो जाती है। सप्लाई जिसकी बहुत ज्यादा हो जाती है उसकी क्या हो जाती है, कम हो जाती है। इसलिए जितना ज्यादा आप इंपोर्ट करोगे उतनी करेंसी आपकी क्या होती जाएगी, कम होती जाएगी। ठीक है दोस्तों, क्लियर है, यहां तक क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं अब अगले आर्टिकल की तरफ में। ठीक है, अब ये छोटा सा आर्टिकल है दोस्तों कि वॉर से सबसे ज्यादा बेनिफिट हो सकता है इंडिया को ये भी मिले कि वहां से जो आईटी सेक्टर है वो शिफ्ट हो जाए कहां पर, इंडिया की तरफ शिफ्ट हो जाए, क्योंकि सेवेंटी परसेंट जो जॉब्स हैं, अस्सी हज़ार एक लाख के आसपास जॉब, वो क्या है, हो सकता है इंडिया की तरफ में आ जाए। अब देखिए इसमें एक और चीज़ यहाँ पर आप लिंक करके देखिए कि इंडिया में ऑलरेडी हब बने हुए हैं, जैसे अभी धीरे धीरे मोहाली को बनाया जा रहा है, दिल्ली में गुरुग्राम हो गया, नीचे बेंगलोर हैदराबाद हो गया। अब आप यहाँ पर आपको पता है कि ये चीज़ होने वाली है, इन्फ्लक्स होने वाला है, इन्फ्लक्स आने वाला है, तो आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पर एक प्लान्ड वे में चल सकते हैं कि देखिए नॉर्थ ईस्ट रीजन के अंदर में या जो हिमालयन रीजन है, जो वल्नरेबल रीजन है, उसकी डेवलपमेंट करनी है। अब उसकी जब डेवलपमेंट आप करते हैं तो वहां पर आप हैवी इंडस्ट्री, हैवी मशीनरी वाली इंडस्ट्री नहीं लगा सकते क्योंकि फ्रेजाइल एनवायरनमेंट है। तो आप क्या कर सकते हैं, वहां पर सॉफ्ट इंडस्ट्रीज, बीपीओ हो गया या फिर ऐसी जो सॉफ्टवेयर जैसी इंडस्ट्रीज होगी, ये सब लगा सकते हैं, जिससे क्या होगा, वहां के रीजनल डेवलपमेंट भी होगा, जॉब अपॉर्चुनिटीज भी होंगी, और जो डिस्पैरिटी है डेवलपमेंट में, यहां पर डेवलपमेंट है, यहां पर डेवलपमेंट, यहां पर डेवलपमेंट इस रीजन में नहीं है, उसको भी आप क्या कर पाएंगे, कम पर कर पाएंगे। ये मैंने एक सिर्फ कॉन्सेप्ट आपको एड ऑन किया है, बस न्यूज उतनी ही थी। ठीक है दोस्तों, क्लियर है, क्लियर है। आगे बढ़ते हैं अगले आर्टिकल में। हुआई। दरअसल दोस्तों गवर्नमेंट की क्या पॉलिसीज होती हैं ये डिसाइड करता है कि प्राइवेट एंटिटी इंडिया में आएगी या नहीं आएगी। इसीलिए दोस्तों लिंक करिए ईज ऑफ डूइंग बिजनेस। हम बार बार पॉलिसीज को ऐसी बना रहे हैं जो बाहर से कंपनीज आए, भारत में आके चीजें बनाएं। अब हुआई के साथ में क्या है, वो फाइव जी टेक्नोलॉजी से रिलेटेड है। अब हुआई के ऊपर में आपको पता होगा यूएसए ने सैंक्शंस लगाए थे, इंडिया ने भी कहा कि भैया हुआई जी हुआई किससे रिलेटेड है, चाइना से रिलेटेड है, तो हम क्या इसके साथ में डील नहीं करेंगे, हम इसको इस पे जो फाइव जी स्पेक्ट्रम था उसमें हम इसको इंप्लीमेंट करने नहीं देंगे। ठीक है, समझ रहे हैं। और इंडिया की जो कंपनी है जियो, वो भी फाइव जी टेक्नोलॉजी बनाने में लगी हुई है, तो आने वाले समय में देखते हैं। बस यहाँ से आपको ये देखना है कि जो पॉलिसी होती है, जो पॉलिसी मेकर्स के जो स्टेप्स होते हैं, वो ये डिसाइड करते हैं कि कोई कंपनी अपनी इन्वेस्टमेंट यहाँ लेकर आएगी या नहीं आएगी, या फिर ऑलरेडी जो इन्वेस्टमेंट है वो यहाँ से चली तो नहीं जाएगी। अब जब ये इन्वेस्टमेंट का फायदा क्या होता है, ऑलरेडी आपको बता चुका हूं, इन्वेस्टमेंट का फायदा ये होता है जॉब क्रिएशन।
जॉब क्रिएशन। अब पॉलिसीज में काफी चीजें आती हैं, जैसे टैक्स आप कितना लगा रहे हो, पेपर वर्क कितना हो रहा है, इलेक्ट्रिसिटी जल्दी से मिल रही है या नहीं मिल रही। आर्टिकल पढ़ा था इलेक्ट्रिसिटी का, छोटे छोटे स्टेट्स में इलेक्ट्रिसिटी नहीं होती, वहां से क्या होता है, वहां पे इंडस्ट्रीज नहीं लग पाती। तो ये ऐसी पॉलिसी तो नहीं है जो उनको बाउंड बांध रही है, बाउंड कर रही है। जैसे हरियाणा में 75% रिजर्वेशन वाला, तो कोई कंपनी क्यों चाहेगी वहां पर इन्वेस्टमेंट करना। तो ये सब चीजें, यानी कि जो पॉलिसीज होती हैं वो डिराइव करती हैं किसको, इन्वेस्टमेंट को दोस्तों। ये चीजों को लिंक करिए दोस्तों, ठीक है, क्लियर है, क्लियर है दोस्तों ये सब चीजें 5G से रिलेटेड, हुआई से रिलेटेड। अगला आर्टिकल टेक्स्ट एंड कंटेक्स्ट से रिलेटेड। ऑलरेडी इस चीज को भी कई बार डिस्कस कर चुके हैं कि दरअसल क्या है, बड़ी ऑयल की जो कंपनीज हैं वहां पर रशिया में थी, जॉइंट वेंचर्स में थी। रशिया के अंदर में देखिए, रशिया एक सोशलिस्ट कंट्री है, सोशलिस्ट कंट्री, कम्युनिस्ट कंट्री, ये सारे के सारे इनमें एक्सटेंड अलग अलग होता है, बस आइडियोलॉजिकल बेसिस पे एक ही होते हैं। आइडियोलॉजिकल बेसिस क्या कि जो एंटिटीज हैं या जो मार्केट प्लेयर हैं वो किसके हाथ में रहे, सरकार के हाथ में, गवर्नमेंट के हाथ में। और यहाँ पर भी दोस्तों रशिया के अंदर में जो ऑयल कंपनीज बहुत बड़ी बड़ी थी उसमें मेजर स्टेक किसके थे, गवर्नमेंट के थे, ठीक है। अब उनके साथ जॉइंट वेंचर में वो ऑयल का, एनर्जी का प्रोडक्शन कर रहे थे। जी हाँ दोस्तों, अब इसके साथ प्रॉब्लम क्या है, कई सारी कंट्रीज ने सैंक्शंस लगाने शुरू किए हैं। तो वेस्ट की जो कंपनीज थी, बड़ी कंपनीज जैसे शेल हो गई, ब्रिटिश पेट्रोलियम होगी, वो क्या कर रहे हैं, रशिया को छोड़कर जा रहे हैं, रशिया को छोड़कर जा रहे हैं। तो इसका इंपैक्ट क्या होगा, रशिया को छोड़कर जा रहे हैं तो इसका इंपैक्ट दोनों पर होगा। पहली बात तो ये समझिए कि वेस्ट 40% जो अपनी एनर्जी की नीड थी वो सारी की सारी कहां से लेता था, रशिया से लेता था। इसीलिए तो नॉर्ड स्ट्रीम बनाई गई थी टू। अगर आप यहां पर इतने सारे सैंक्शंस लगा दोगे, वहां से चले जाओगे, तो आपकी जो डिपेंडेंस थी उसके ऊपर में उसको कहां से फुलफिल करोगे, पहला क्वेश्चन ही आता है। दूसरी तरफ रशिया को अगर देखें दोस्तों, तो रशिया की इकोनॉमी टोटली डिपेंड करती है किस पे, एनर्जी सेक्टर पे। क्या करती है, एनर्जी सेक्टर पे। ऑलमोस्ट इसकी जो जीडीपी, इसका जो बजट है, उसका 1/3 हिस्सा कहां से आता है, एनर्जी सेक्टर से आता है। अगर आप उनके ऊपर सैंक्शंस लगा दोगे तो वो अपना माल, ये यानी कि जो एनर्जी सप्लाई वो कहीं बेच नहीं पाएंगे, तो यानी कि इकोनॉमिकली उनको क्या होगा, नुकसान होगा। अब इसका एक और एस्पेक्ट देखिए कि वो अपने एनर्जी को फिर बेचने के लिए कहां जा सकते हैं, चाइना में जा सकते हैं। अब इससे क्या होगा, एक्सेस चाइना और रशिया का क्या होगा, स्ट्रांग होगा। और वर्ल्ड पे या इंडिया पे इसका क्या असर पड़ेगा, ऑयल के प्राइसेस ऑलरेडी बढ़ रहे हैं, अगर ऐसी चीज प्रोडक्शन कम होगा, आपके क्या है जॉइंट वेंचर से आप हटोगे, प्रोडक्शन कम होगा, उससे क्या होगा दोस्तों, प्राइसेस और बढ़ जाएंगे, और उससे क्या होगा, इन्फ्लेशन हो जाएगा। क्या हो जाएगा, इन्फ्लेशन हो जाएगा। ये पूरे के पूरे इस आर्टिकल के अंदर में डिस्कस किया गया है दोस्तों, <clears throat> ठीक है, क्लियर है दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले आर्टिकल के, ठीक है। वेस्टर्न कमोडिटी मार्केट, एक और चीज समझिए कि वेस्टर्न कमोडिटी मार्केट यानी कि जो हाउसेस थे वहां पर क्या होता था, ट्रेड होता था।
अब मान के किसके, रशिया के एनर्जी सेक्टर के ट्रेडिंग वहां पर होते थे। अब जस्ट इमेजिन रशिया क्या करे, रशिया के अंदर से वो सारे के सारे ट्रेड करने वाले सेटअप भी चले जाएं, तब वहां पर वो कहां पर ट्रेड करेगा, कहां पर कमोडिटी का ट्रेड होगा। यानी कि रशिया के लिए इकोनॉमिकल पर्सपेक्टिव से प्रेजेंट टाइम में प्राइमा फेसी ना लगे कि उनको कोई नुकसान होने वाला है, लेकिन लॉन्ग रन में उनको नुकसान होने वाला है इकोनॉमिकल पर्सपेक्टिव से। ये पूरे के पूरे आर्टिकल का क्रक्स है दोस्तों, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो आज के आर्टिकल, आज के न्यूज हिंदू न्यूज़पेपर में जो जो इंपॉर्टेंट चीज़ें थी हमने डिस्कस कर ली हैं। अब अब हम क्या करेंगे, क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे, क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे, ठीक है। जो जो इंपॉर्टेंट मैप बेस्ड क्वेश्चन हो गया या Prelims बेस्ड क्वेश्चन हो गया या फिर उसके बाद में मेंस बेस्ड क्वेश्चन हो गया, तीनों के तीनों क्वेश्चंस को हम डिस्कस करेंगे। कल हमने एक क्वेश्चन दिया था, where is Tigray region is located. काफ़ी सारे लोगों ने कमेंट करके आंसर दिया, ठीक है दोस्तों। कहाँ पर है, इथोपिया में, अभी मैप पे देख लेंगे, ठीक है। कहाँ पर है, इथोपिया में। ये देखिए, ये रहा एरिट्रिया, ये रहा इथोपिया, जिबूटी ऑलरेडी, दुकम आइलैंड यहाँ पर कहाँ है, इधर ऊपर की तरफ, सोमालिया, सूडान, ये सब न्यूज़ में बने रहते हैं दोस्तों। तो टिग्रे यहाँ पर है। यहाँ पर सिविल वॉर काफ़ी समय से चल रही है दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट रीजन है, exam के अंदर में यहाँ से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। Prelims बेस्ड क्वेश्चन क्या था कि ओईसीडी से रिलेटेड क्वेश्चन था, तो ये सेकंड स्टेटमेंट क्या है दोस्तों, गलत है, क्योंकि इंडिया इसका मेंबर नहीं है, प्लीज याद रखिएगा। अब इसका आंसर क्या होगा, इसका आंसर होगा टू ओनली। क्यों? क्योंकि मैंने पूछा था आपसे which is not correct, not correct. First statement बिल्कुल सही है, सेकंड स्टेटमेंट गलत है, तो क्या हो जाएगा, टू ओनली इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। यूपीएससी आपको इसी तरीके से घुमाने की कोशिश करता है। अगला क्वेश्चन है rights duties two sides of the same coin. बहुत अच्छा क्वेश्चन है। रिसेंट टाइम में आपने देखा होगा कम से कम दस से ज्यादा आर्टिकल, चाहे इंडियन एक्सप्रेस हो चाहे हिंदू न्यूज़पेपर हो, इससे रिलेटेड यहां पर ऑलरेडी आ चुका है। किससे, right and duty based question. तो एक बार देख लेते हैं उसका आंसर आपको कैसे लिखना है। राइट्स को पहले डिफाइन करिए, ड्यूटीज को फिर डिफाइन करिए। चलिए इंट्रोडक्शन हो गया। अब जब मेन बॉडी में आएंगे तो आप ये बताइए कि दोनों के दोनों इंटरलिंक्ड हैं, कैसे? फॉर एग्जांपल, कई बार एग्जांपल दिया, जैसे आपके पास में राइट टू लाइफ है तो साथ में आपकी ड्यूटी भी है कि आप दूसरे किसी की राइट टू लाइफ का हनन ना करें। और इसीलिए दोस्तों संविधान निर्माताओं ने यह कहा भी था कि दोनों एक साथ चलने वाले हैं। यह एथिक्स में क्वेश्चन आ सकता है दोस्तों, क्योंकि गांधी जी भी ये कहते थे कि ड्यूटी बेस्ड ज्यादा जाना चाहिए, राइट बेस्ड नहीं जाना चाहिए। अभी प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने भी बोला, तो उस कंटेक्स्ट में ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो सकता है। और आप एग्जाम्पल्स दीजिए कई सारे, वहां पर इसका आंसर लिखना शुरू करिए, तो ये इंपॉर्टेंटली आपको हेल्प करेगा। और मैं उम्मीद कर रहा हूं कि राइट और ड्यूटी बेस्ड ये क्वेश्चन आपके exam में आएगा ही दोस्तों। आप दोनों को सेपरेट करके नहीं देख सकते। इवन वाइस प्रेसिडेंट साहब ने भी क्या किया था, आर्टिकल लिखा था इसके ऊपर, राइट्स एंड ड्यूटीज के ऊपर में, ठीक है। ड्यूटी यानी कि आपको ये करना चाहिए, राइट यानी कि आपका ये हक है, तो कॉन्फ्लिक्ट बना रहता है। और फिर आपके बाद में ये मेंस पर्सपेक्टिव हो गया, Prelims पर्सपेक्टिव से क्या हो सकता है कि राइट्स और फंडामेंटल ड्यूटीज के बीच में डिफरेंस क्या है, ये क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है दोस्तों। तो ये सारी चीजें याद रखिएगा। अब क्वेश्चन क्या है, where is Falkland island located.
ये शायद क्वेश्चन हम कर चुके हैं, फिर भी एक बार देख लीजिएगा। फॉकलैंड आइलैंड मैं ऑलरेडी कर चुका हूँ, दोबारा से आ गया होगा, ठीक है। अब ये Prelims बेस्ड क्वेश्चन है, Prelims बेस्ड क्वेश्चन है। आर्टिकल टू डिस्क्राइब और the territory of India is wider expression than union of India. बहुत अच्छा क्वेश्चन है, Prelims में ऐसा क्वेश्चन डायरेक्ट आप उम्मीद कर सकते हैं, ऐसा क्वेश्चन आएगा। Mains बेस्ड क्वेश्चन क्या दिया आपके लिए? Discuss important recommendations on centre state relation of Punchhi commission. Centre state relation कल ही हमने पढ़ा था, तो यहां से क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है दोस्तों। तो आज के न्यूज़पेपर में इतना ही था, सब कुछ आपके लिए मैं लेकर जो आया था वो सारी की सारी चीज़ें कंप्लीट कर ली हैं। अगर आप study iq पे जुड़ना चाहते हैं तो ये कोड यूज़ करें, आपको थर्टी थ्री परसेंट डिस्काउंट मिलेगा। आप मेरे साथ इंस्टाग्राम, ट्विटर, टेलीग्राम पे जुड़ सकते हैं। न्यूज़पेपर का पीडीएफ, इस सेशन के पीडीएफ के लिए भी आप टेलीग्राम पे जुड़ सकते हैं। तो मिलते हैं अगले सेशन में, अपना ध्यान रखिए, मन लगाकर पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए। मिलते हैं, बाय बाय, टेक केयर दोस्तों, जय हिंद दोस्तों।